मेरे घर में सबको पराठे खाना बहुत पसंद है और अक्सर मैं तरह-तरह के बहुत ही मज़ेदार से पराठे बनाती रहती हूँ। तो आज भी आपके साथ मैं एक बहुत ही टेस्टी, यूनिक, डिफरेंट तरीके से बनने वाले मज़ेदार से पराठे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और साथ में बनाएंगे एक मज़ेदार सी टेस्टी चटनी। मैंने यहाँ ली है ये 300 ग्राम मेथी और मेथी के पत्ते पत्ते आपको लेने हैं। इस तरीके के एकदम बारीक डंठल हो तो आप ले सकते हैं, लेकिन मोटे डंठल बिल्कुल मत लीजिएगा। मेथी को अच्छे से धोकर बारीक कट कर लेना है। यहाँ पर ये मैंने तीन आलू को दो हिस्सों में करके उबाल लिया था। आलू को छील लेना है और इन्हें ठंडा कर लेना है। अब देखिए मैंने यहाँ पर लिया है दो कप गेहूं का आटा। इसमें मैंने डाल दिया है दो चम्मच बेसन और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच डाल देना हल्दी पाउडर, सिर्फ कलर के लिए डाला है ये, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। ये होममेड गरम मसाला है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है इसलिए थोड़ा डाला है। मेथी को बारीक कट करके डाल दिया है और थोड़ा सा हरा धनिया भी इसमें डाल दिया है। अब बहुत अच्छे से सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। आटे के साथ थोड़ा सा बेसन डाल देंगे ना तो पराठों का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब जो उबले हुए आलू हैं ना वो पूरी तरह ठंडे हो चुके हैं, तो अब आपको इन्हें ग्रेट करना है। आलूओं को हाथों से मैश नहीं करेंगे वरना इनकी छोटी-मोटी गुठलियाँ सी रह जाएंगी और वो हमें पराठे में बिल्कुल नहीं चाहिए। तो आलू को घिस कर ही इसके अंदर डालें। और अब यहाँ एक हरी मिर्च बारीक कट करके इसके अंदर डाल दी है। अच्छी तरीके से आलू को मिक्स करेंगे। ये aloo methi ke parathe इतने ज़्यादा टेस्टी लगते हैं कि आप इनके आगे सारे पराठे भूल जाएंगे। अब इसमें मैंने दो चम्मच घी डाल दिया है। आप घी नहीं डालना चाहते तो ऑयल भी डाल सकते हैं। अच्छी तरह आलू को मिक्स करने के बाद फिर ज़रूरत के अनुसार आपको इसमें पानी डालना है और डो लगाना है। देखिए हमने इसमें मेथी डाली है, इसमें उबले आलू डाले हैं, तो बहुत ज़्यादा पानी आपको इसमें डालने की ज़रूरत नहीं होगी। ये डो आपको हल्का सा हार्ड लगाना है क्योंकि आलू और मेथी की वजह से ये बाद में थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा, तो अभी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट इसे ना लगाएं। तो हमने अच्छे से ये डो लगाकर तैयार किया है, इसे अच्छे से हमने गूंद लिया है। तो बस अब आप इसे ढककर पाँच मिनट के लिए रख दीजिए और तब तक हम एक मज़ेदार चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ एक मिक्सी का जार लिया है जिसमें एक कप हरा धनिया अच्छे से साफ़ करके धोकर डाला है। एक हरी मिर्च डाल दी है, आपको ज़्यादा चटपटा पसंद है तो दो डाल सकते हैं हरी मिर्च। एक डेढ़ इंच अदरक डालें और इसमें डाल दें आप नींबू का रस। तो यहाँ पर लगभग एक डेढ़ चम्मच नींबू का रस डालें।
एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है, एक चौथाई चम्मच डाल दिया है साबुत ज़ीरा, थोड़ा सा रेगुलर नमक डालेंगे और थोड़ा सा काला नमक डालेंगे। अब आप इसमें दो पिंच हींग भी डाल दें। हींग से चटनी में अच्छी खुशबू और टेस्ट आता है। 25-30 के करीब पुदीने पत्ते डाले हैं और टू टेबल स्पून इसमें मैंने बेसन के सेव डाले हैं और यहाँ पर तीन आइस क्यूब्स डाल दिए हैं। देखिए, बेसन के सेव डालने से चटनी में गाढ़ापन आएगा और आइस क्यूब्स डालने से चटनी का कलर अच्छा आएगा। अगर आइस क्यूब्स नहीं डाल रहे हैं तो आप इसमें फ्रिज का ठंडा पानी डालें, चटनी बिल्कुल भी काली नहीं पड़ेगी। चटनी बनकर तैयार है, इसे निकाल लेते हैं। अब यहाँ पर ये जो डो है इससे बनाने वाले हैं हम पराठे। तो आप मोटे पतले जैसे पराठे खाना पसंद करते हो उसके अकॉर्डिंग आपको लोई बना लेनी है। अब आपको इसके ऊपर सूखा गेहूँ का आटा डालना है और इसे बेलना है। तो यहाँ पर दोनों तरफ ही हमने सूखा आटा लगा लिया है और इसे बेल लेते हैं। आपको इसे सभी तरफ से एक जैसा बेलना है। ज़रूरत के अनुसार बीच-बीच में आप इसमें थोड़ा-थोड़ा सूखा आटा डालें। तो इस तरह इसे बेलने के बाद अब हम इसके अंदर लगाएंगे यहाँ पर थोड़ा सा घी। घी, बटर या ऑयल कुछ भी लगाया जा सकता है। पराठे आप अपने अनुसार गोल या ट्रायंगल जैसे चाहें वैसे बना सकते हैं। तो मैं आज ट्रायंगल शेप के पराठे बना रही हूँ। पहले इसे हाफ फोल्ड किया है, फिर इसके अंदर थोड़ा सा घी लगा दिया है और फिर से इसे ऐसे फोल्ड कर देंगे। हाथों से दबाना है ऐसे। और अब इसके ऊपर लगाना है सूखा आटा और इसे बेल लेना है। इसी तरीके से आपको गोल पराठे भी बनाने हैं। ये जो मेथी आलू के पराठे हैं ना, इन्हें आप ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर किसी के लिए भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि आपको इनके साथ सब्जी की ही ज़रूरत पड़े। बिना सब्जी के भी आप इन्हें ऐसे ही खा सकते हैं क्योंकि चटपटे मसालेदार टेस्टी होते हैं ये। तो यहाँ paratha हमने बेल लिया है, इसे सेक लेते हैं। गरम तवे पर paratha डालना है, मीडियम फ्लेम पर एक तरफ से सेकने देना है। ऊपर से जब ये इस तरह ड्राई सा दिखाई देने लगे तो इसे पलट देना है। हल्के हल्के ब्राउन स्पॉट आ चुके हैं। दूसरी तरफ से भी paratha थोड़ा सिक गया है, ब्राउन स्पॉट आ चुके हैं। अब आपको इसके ऊपर ऑयल, बटर या घी लगाना है और इसे पलट कर फिर से आपको इसके ऊपर ऑयल, बटर या घी लगा देना है। गैस का फ्लेम मीडियम रखते हुए आपको ये पराठे सेकने हैं और हल्का हल्का सा इसे प्रेस करते हुए सेकना है। अगर आपको कुरकुरे पराठे खाना पसंद है ना, तो अच्छे से प्रेस करते हुए दबा दबा कर सेकिएगा, पराठे कुरकुरे बनेंगे। अगर सॉफ्ट पराठे पसंद है तो बहुत ज़्यादा दबा दबा कर ना सेकें। अब paratha तैयार है, इसे निकाल लेते हैं।
इस पराठे को मैंने अच्छे से दबा दबा कर सेका है तो ये एकदम कुरकुरा बना है और दूसरा paratha एकदम सॉफ्ट बना है। इन्हें मैंने सर्व किया हरे धनिया पुदीने की चटनी के साथ और लहसुन मिर्च टमाटर की चटनी के साथ। अगर इस चटनी की भी रेसिपी चाहिए तो कमेंट करें, मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। ये देखिए, इस पराठे को मैंने बहुत ज़्यादा दबा दबा कर नहीं सेका था तो ये एकदम सॉफ्ट बना है। तीन लेयर वाला ट्रायंगल paratha, तो आप अपने अनुसार इस तरीके के पराठे बना सकते हैं। अगर आपको ये मेथी आलू के पराठे और चटनी पसंद आई हो तो मेरे फेसबुक पेज को फॉलो करें, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें।